जानकारी नहीं दी जा रही है या फिर कूटनीतिक तौर पर जरूरी नहीं समझ रही है सरकार की देनी चाहिए?
मौजूदा सरकार से आप ईमानदारी की उम्मीद क्यों करते हैं? उम्मीद करने का कोई कारण तो मौजूद नहीं है। इस सरकार ने कब सच बोला है? और जिस बयान की आप बात कर रहे हैं वो बयान प्रधानमंत्री ने 2020 में दिया था, देश को संबोधित करते हुए दिया था, और उसमें उन्होंने यही कहा था न कोई घुसा है, न कोई घुसाया है, और न कोई हमारी पोस्ट कब्जे में है, न सारी चीजें। जबकि ये सारी चीजें हुई। आपको बताते हैं तब की। हम जो है जो पी पॉइंट जो है पी फाइव तक जो है पूरी करते थे, कॉम्बिंग करते थे और सारी चीजें।
हम्म।
उसके बाद में आज स्थिति है पी पंद्रह तक
हम्म।
हम खो चुके हैं।
हम्म।
अब आप कल्पना कीजिए, तो जब हम इस स्थिति में आ गए हो और इसके बाद उस घटना के बाद में यदि आप और याद कर लें, उन्नीस सौ बासठ से आ जाए, उन्नीस सौ बासठ का यदि हम चीन से युद्ध हारे थे तो उन्नीस सौ सड़सठ में हमने चीन को हराया था, ठीक है, और फिर उन्नीस सौ पचहत्तर में हमने चीन को हराया दो बार।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद में चीन ने जो हमारे साथ वो किया वो उन्नीस सौ सत्तासी में किया, और जब सत्तासी में किया तो उसमें एक भी जनहानि नहीं हुई थी और राजीव गांधी ने उसे बड़ा टैक्टफुली वो कर लिया था, हैंडल किया था। <coughs> उसके बाद उसके बाद फिर शांत रहा, फिर चीन बिल्कुल नहीं आगे आया।
हम्म।
और उसके बाद कब आया? उसके बाद जो है आया दो हज़ार तेरह में। लेकिन मनमोहन सिंह सरकार ने भी उसे बिल्कुल टैक्टफुली कवर किया, एक भी ना किसी को चोट लगी न जनहानि हुई। इसके बाद देखिए फिर कब हुआ, दो हज़ार पंद्रह में, जिसमें हमारे बाईस जवान घायल हुए।
हम्म।
उसके बाद आइए आप फिर दो हज़ार सत्रह में, और दो हज़ार सत्रह में तो यह हालत हो गई कि पचहत्तर दिन हमारी सेनाएं और उनकी सेनाएं आमने सामने थी।
हम्म।
और किस बात को लेके थी कि डोकलाम में चीन रोड बना रहा है। हुजूर दो किलोमीटर हमने छोड़ दिया अपना, उन्होंने नहीं छोड़ा, हमने अपना छोड़ दिया, उसे बफर जोन घोषित कर दिया और समझौता कर लिया। फिर क्या हुआ, उस समय तो चीन शांत हो गया, बाद में उसने वही डोकलाम में रोड बना ली, ठीक है, रोड कंप्लीट हो गई।
जी।
और उसके बाद में उसने 2020 में वहां पर जो है पक्के स्ट्रक्चर बनाना शुरू कर दिया,
हम्म।
आपको बिजी कर दिया लाके कहां, लद्दाख में।
हम्म।
2020 में आपके लद्दाख में 20 जवान मार दिए और एक कर्नल समेत ये मारे गए थे।
जी।
अब आप सोचिए, आप इधर देखते रह गए, उसने लद्दाख की पूरी सीमा सीमा पे कर लिया और चार गांव बसा दिए, फोर विलेजेस।
हम्म।
मैं नहीं कह रहा हूं, ये आंकड़े कह रहे हैं, ये सैटेलाइट पिक्चर्स कह रही हैं। ये अमेरिका ने जब अभी अभ्यास करने भारत की सेना के साथ आया था तब कहा था, उनके मंत्री ने कहा था, तब हमारे विदेश मंत्री ने इसे स्वीकारा। अब आप समझिए, स्वीकार तक नहीं रहे थे। जब अमेरिका से आई, जहां वो पिट्ठू बन के रहते हैं, तब उन्होंने स्वीकारा। और उसके बाद क्या होता है, चलिए ये हो गया, आ, ये स्वीकारते नहीं थे। आपको एक चीज बताएं, पंडित नेहरू के समय में उन्नीस सौ बासठ में कुछ हजार हेक्टेयर जमीन जो है चीन ने कब्जा की थी, और सही अर्थों में कहें तो वो कब्जा ही नहीं हुई थी।
हम्म।
लाइन ऑफ कंट्रोल भारत और चीन का कभी डिसाइड नहीं था। जब हमारे, आप ये जानिए कि कश्मीर जब हमें आ, खरीदा राजा हरि सिंह के फादर ने अंग्रेजों से, तो उस समय जो नक्शा उन्होंने डिफाइन किया था उसके मुताबिक वो हमारा हिस्सा, अक्साई चीन का जो हिस्सा कहा जाता, लेकिन वास्तविक कब्जा कभी ना हरि सिंह तक रहा और ना उनके जब बेटे राजा हुए तब रहा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप ये समझिए कि अक्साई चीन पे हमारा कभी कब्जा नहीं रहा, लेकिन हमारी पेट्रोलिंग कभी-कभी हो जाती थी, इतना जरूर है, क्योंकि ना उधर से कोई आता था ना इधर से कोई जाता। और उसके बाद में उन्नीस सौ बासठ के बाद में चलिए हम उसे मान लेते हैं उन्होंने कब्जा कर लिया। वो कुछ खुद आप देखिए भारत सरकार के और इन नरेंद्र मोदी सरकार के मंत्रियों के बयान सुन लीजिए और आज अमित शाह का बयान सुन लीजिए, उन्होंने भी खुद कहा है कि इतने हेक्टेयर जमीन, हेक्टेयर शब्द यूज। आज क्या है, आज तो 2000 वर्ग किलोमीटर की जमीन पे कब्जा हो चुका है, 2000 वर्ग किलोमीटर।
तो अजय जी, अजय जी, अजय जी, जो जो rahul gandhi सवाल उठाते रहे, rahul gandhi कहते रहे इस चीज को लेके और जिसको नकारती रही सरकार, तो आज की तारीख में गाय बगाए सरकार वो चीज के स्वीकार ही कर रही है, भले ही वो दूसरे लहजे में कर रही हो।
और जो मैं वही तो कह रहा हूं, प्रधानमंत्री कह रहे थे उस समय न कोई घुसा है, न कोई घुसाया है, न कुछ है। राजनाथ सिंह ने तो कहा था कि हाँ उन्होंने हमारी कुछ जमीन कब्जा की है और हमारी उनके साथ वार्ता चल रही है और कुछ हमारे साथ ये हुआ।
हम्म। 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 हम्म।
आज तक क्या स्टेटमेंट भारत सरकार ने जारी किया कि एग्जैक्ट उनके कितने मारे गए, हमारे हमारे का तो पता है, उनके तो कोई मारे जाने का ऑफिशियल सोर्स ही नहीं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल सही बात।
तमाम ये जो godi media और ये चरण चुंबक मीडिया है वही बताता है कितने मारे गए और नहीं मारे गए।
हम्म।
सर्जिकल स्ट्राइक में कितने मारे गए आज तक कभी भारत सरकार ने एक नंबर नहीं बताया है कि दो आदमी मारे गए या सौ मारे गए, हजार मारे गए।
हम्म।
ये तो यही चरण चुंबक मीडिया।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर।